दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम Vipin singh, एक बार फिर आप सभी का स्वागत करता हूं आपके चैनल creatownworld पर। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और आने वाली मेरी लेटेस्ट वीडियो के लिए बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं। फ्रेंड्स, आज की ये वीडियो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होने वाली है। यदि आप एक हाउस वाइफ हैं, आप एक स्टूडेंट हैं, या आप कोई जॉब करते हैं, या आपका कोई बिजनेस है और आप अपने जीवन में पैसे की कमी को महसूस कर रहे हो, तो आज आपके लिए वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको सिर्फ इतना बताने वाला हूं कि आप अपने जीवन में कुछ सक्सेस लेना चाहते हैं, कुछ अच्छा करना चाहते हैं, या आपके जीवन में किसी चीज़ की कैसी भी आवश्यकता है वर्तमान समय को लेते हुए, आपकी जो भी प्राथमिकताएं हैं, जो आपकी ज़रूरतें हैं, वो आपकी पूरी हो सकती हैं। डेली हमारी साढ़े ग्यारह बजे एक जूम मीटिंग होती है जिसमें आकर आप इस सिस्टम को समझ सकते हैं, इस बिजनेस को समझ सकते हैं। अगर आप आएंगे तो मैं यकीन करता हूं कि आपकी बहुत सारी प्रॉब्लम यहां पर सॉल्व हो सकती हैं। डेली ग्यारह बज के तीस मिनट पे आपको एक शानदार ज़बरदस्त प्रेजेंटेशन देखने को मिलेगी जूम के द्वारा। आप अपने मोबाइल में जूम का एप्लीकेशन डाउनलोड करें और हमारे दिए हुए लिंक पर क्लिक करें। मीटिंग से कनेक्ट होने के लिए आप मेरे नंबर 8909834117 पर मैसेज कर सकते हैं, कॉल सक-, कर सकते हैं और हमारी मीटिंग से कनेक्ट हो सकते हैं। आपके जीवन में बहुत बड़ा बदलाव आएगा अगर आप इस मीटिंग को अटेंड करेंगे। मात्र 40 मिनट आपके पूरे जीवन को बदल सकते हैं, आपकी सारी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो सिर्फ 40 मिनट का समय निकालिए और हमारी इस जूम मीटिंग को अटेंड करिए। एक बहुत ज़बरदस्त प्रेजेंटेशन, बहुत ज़बरदस्त चीज़ें आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगी। आपको बहुत सारे फैक्ट और फिगर और चार्ट्स आपको ऐसे देखने को मिले होंगे जो आपने आज से पहले कभी नहीं देखे होंगे। तो अपने विचार, विचारों को थोड़ा सा बड़ा करिए, अपनी सोच को थोड़ा सा बड़ा करिए और अपने नए अवसर देखने का आप मन बनाइए। LOCKDOWN की स्थिति है और LOCKDOWN खुलने के बाद हमारे जीवन में बहुत सारे बदलाव आने वाले हैं। दुनिया की जो रिसर्च हैं, फाइनेंशियल जो विशेषज्ञ हैं, वो हमें ये बता रहे हैं कि बहुत सारे लोगों के बिजनेस, बहुत सारे लोगों की जॉब उनके हाथ से जाने वाली हैं। अगर आपके मन में भी कुछ ऐसा विचार आ रहा है तो उससे पहले हमारे इस मीटिंग को अटेंड करें। तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं मैं इस, इस वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए। अगर आप जीवन में कुछ बड़ा करना चाहते हैं तो ये जूम मीटिंग साढ़े ग्यारह बजे ये आपके जीवन में बहुत बड़े परिवर्तन ला सकती है। तो आइए हमारी इस जूम मीटिंग में और इसको अटेंड करिए, अपने जीवन को एक नई दिशा दीजिए। धन्यवाद।